Hello students, welcome to PVR study. तो साथियों, आज की इस क्लास में आप लोग बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें पढ़ने वाले हैं। वो कौन सी चीज़ें हैं जो आपके स्क्रीन पे दिख रही हैं, आप ध्यान दीजिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन तो वैसे आपके स्क्रीन पे लगा हुआ है, लेकिन इसमें टाइपिंग मास्टर ने थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया। इनको कितनों भी खूंदते रहो लेकिन ये गलतियां करते ही रहते हैं। तो जो क्वेश्चन स्क्रीन पे है वो गलत है थोड़ा सा, जो ये बोर्ड पे लिखा है ये सही है, टाइपिंग में मिस्टेक है बस, बाकी ठीक। चलिए, कह रहा कि सूरज की जो आय है वो पिंटू की आय से बीस परसेंट कम है। यहाँ आय का मतलब है इनकम, इनकम का मतलब कमाई है। कहते हैं ना, वक्त बीतने के बाद लोग खैरियत नहीं हैसियत पूछते, ये उसी हैसियत की बात हो रही। तो कह रहा कि पिंटू की आय सूरज की आय से कितने प्रतिशत अधिक। क्वेश्चन थोड़ा सा अजीब टाइप का लग रहा होगा आपको, सोच रहे होंगे कि जब सूरज की आय पिंटू की आय से बीस प्रतिशत कम है तो भैया पिंटू की आय जो है वो सूरज की आय से बीस प्रतिशत अधिक होगी। आप लोगों के मन में यही होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। कैसे करेंगे इसे ध्यान दीजिएगा, हल करें इसे। देखिए, इसमें दो लोगों की बात हो रही, एक सूरज और एक पिंटू, दोनों लोगों की इनकम की बात हो रही, कमाई की, ठीक है। अब ये नहीं कहा किसी का कि कौन कितना कमाता है, बस कंपेयर हो रहा, तुलना हो रही, भाई फलाने से फलाने बीस परसेंट ज़्यादा कमाते हैं तो बताओ फलाने से फलाने कितना कम कमाते हैं, ऐसे कुछ है। चलिए लिखिए, माना पिंटू की आय बराबर, आप लोग इनको लिखते चलना, मैं साइड होता जाऊंगा थोड़ा थोड़ा लिख लिख, ठीक है। आप पहले पिंटू की आय मान लेंगे, ठीक है। माना पिंटू की आय बराबर, भाई कैसे भी पिंटू लिख लो, आ, कितना मान लोगे, यक्स रुपया मान लो, सही रहेगा ना, लिख लो जल्दी से। अब अगर हम यक्स मान लें, उनका वाई मान लें, इसमें बन जाएंगे समीकरण और कहानी हो जाएगी लंबी, है ना। तो हम एक काम करते हैं, यक्स मत मानो, इसको सौ मान लो, ठीक है। सौ मान लो तो थोड़ा सा आसान हो जाएगा, इसको हल करना छोटा हो जाएगा। हंड्रेड रुपया मान लो, मानना ही तो है मैथमेटिक्स में, हम कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन तर्क से, तर्क के साथ मान रहे हैं। मैंने पिंटू की आय सौ रुपया मान लिया। कह रहा है कि पिंटू की आय जो है सूरज की आय से कितने प्रतिशत अधिक है, ये बताना है। पहले कहा था कि सूरज की जो आय है वो पिंटू की आय से बीस परसेंट कम है, यानी सूरज की आय पिंटू की आय से कम है, याद रखना, किसकी, सूरज की पिंटू की आय से कम है। तो चचा पहले पिंटू का पता रहेगा तब सूरज का निकलेगा ना, अगर पहले सूरज का मान लोगे तो गड़बड़ा जाएगा। सूरज पिंटू पे डिपेंड है, जैसे एक बाप पहले आता बेटा बाद में आता है, पता नहीं कि बेटा पहले आता बाप बाद में पैदा होता है, वैसे कुछ यहाँ पे कंडीशन है, क्योंकि जो सूरज की आय है पिंटू की आय पर निर्भर है। तो पहले हमने क्या किया, पिंटू मान लिया। अब नीचे लिखो आप, तो सूरज की आय बराबर, सूरज की आय बराबर मतलब इनकम बराबर, भैया बीस कम बता रहा था ना, बीस परसेंट कह रहा था कम है मतलब अस्सी प्रतिशत हमेशा सौ पे निकाला जाता है, इसलिए मैंने सौ माना। याद रखना परसेंटेज की बात हो रही, वैसे हमारी जगह सौ नहीं मान सकते, यहाँ परसेंटेज की बात हो रही। तो भैया क्या हो गया, सूरज की आय कितनी आ गई? आगे क्या कहता था, कह रहा तो पिंटू की आय सूरज की आय से कितने परसेंट कम है। अब देखो समझो यहाँ पर, क्योंकि सूरज की आय, आप आगे लिखो कि सूरज की आय अस्सी रुपया है तो पिंटू की आय सूरज से बीस रुपया अधिक है। देखो क्योंकि सूरज की आय अस्सी रुपया है तो पिंटू की आय सूरज की आय से, आय का मतलब ये बीस रुपया अधिक है। अगली लाइन में लिखो इसलिए, इसलिए सूरज की आय एक रुपया है, सूरज की आय एक रुपया है तो, तो पिंटू की आय, पिंटू की आय सूरज से, सूरज से बीस बटा अस्सी रुपये अधिक है। कितना? बीस बटा अस्सी रुपये अधिक है। समझ में आया? जब सूरज की आय अस्सी रुपया है तो पिंटू की आय सौ रुपया है, यानी बीस रुपया अधिक है। तो अब नीचे हम मान रहे हैं, आपको एक तर्क बना रहे मैथ का, जब सूरज की आय एक रुपया होगी तो भाई उसका कई गुना बढ़ नहीं जाएगा। जब उसका अस्सी रुपया है तो बीस रुपया अधिक है, अगर एक रुपया हो गया तो बढ़ गया कई गुना ना, बीस बटा अस्सी रुपये। ठीक है, ये क्या है, ये किसकी आय अधिक है? पहले यहाँ देखो, पिंटू की आय सूरज की आय से कितने प्रतिशत अधिक निकालना है। ठीक है, तो अभी तो सूरज की आय एक रुपया है तो पिंटू की आय सूरज से बटा अस्सी अधिक है। आगे लिखिए, इसलिए सूरज की आय सौ रुपया है तो, इसलिए सूरज की आय सौ रुपया है तो, सूरज की आय सौ रुपया है तो पिंटू की आय, तो पिंटू की आय आय बराबर सौ पे निकालना है, ध्यान देना। क्या करोगे, हंड्रेड से इसको मल्टीपल कर दोगे, अब बीस बटा अस्सी गुणे सौ। एक बार मैं अभी फिर बोल दूंगा, अगर आप लोगों को कुछ कंफ्यूजन होगा लिखने में तो फिर से, नहीं तो वीडियो को थोड़ा बैक करके देख लेना। इसको हल कर लेंगे, ये कैलकुलेट आप कर लीजिए, ये चार से कट जाएगा, चार दूना आठ, और चार से इनको काट दो, चार पंचे बीस, दो से इनको काट दो, दो दस, ये एक आ जाएगा। फाइनल में पाँच बचा पचम पच्चीस, मतलब पच्चीस परसेंट।
समझ में आया? क्वेश्चन फिर से देख लो। कह रहा कि सूरज की आय पिंटू की आय से परसेंट कम है, तो पिंटू की आय सूरज की आय से कितने परसेंट अधिक है? ये था सवाल। ठीक है, क्लियर? इसको नोट कर लीजिए। मैंने जो बोला चीज़ें आप समझ गए होंगे, अगर नहीं समझे तो एक बार फिर से आप वीडियो को थोड़ा बैक करके देख लीजिए, आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, कहीं जाना नहीं। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पे आ रहा है, बहुत ही प्यार से ध्यान, ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन। और हाँ, अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और क्लास को लाइक करें। और अगर इसे फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें। PVR STUDY ऐप में अगर रेगुलर कोर्स में देख रहे हैं तो फिर पढ़ते रहें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ध्यान दीजिए। कह रहा कि कुणाल अपनी आय का चौदह परसेंट धन, स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा है ना, कुणाल अपनी आय का चौदह परसेंट धन बचत खाते में जमा करता है। कितना जमा करता है? अपनी आय का, आय मतलब इनकम का, अपनी कमाई का जो फोर्टीन परसेंट है वो अपने खाते में जमा कर लेता है, भविष्य में काम देगा। हाँ, हमारी आ जाएगी तो मेहरारू और खर्चा चले, समझ रहे हो? आगे का कहता है, यदि उसकी मासिक आय नौ सौ रुपये है, मासिक मतलब मंथली इनकम नाइन हंड्रेड रुपीज है, तो बताइए कि वो कितनी राशि जमा करता है। अब सीधा सीधा नहीं पूछ लेता कि नौ सौ रुपया का चौदह परसेंट बताओ। क्वेश्चन इतना बड़ा बनाया, देखो ये वही से हुआ जैसे मीडिया वाले आजकल छोटी सी खबर को बड़ी सी फैलाते हैं ना, वैसे ये क्वेश्चन है, लेकिन परीक्षा में ऐसे आ जाएगा आप लोग लटक जाओ। समझिए क्या करना है, कुछ नहीं करना, बहुत आसान है। कुणाल अपनी आय का चौदह परसेंट धन बचत खाते में जमा करता है, यदि उसकी मासिक आय नौ सौ रुपये है, बताओ कि वो अपने खाते में कितना रुपये जमा करता है। भाई सीधी सी बात है, निकाल लो बस हो। देखिए भाई सिस्टम से लगाना है, अगर आपको डीएलएड का फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम देना है बीटीसी का, तो आपको इसको सिस्टम से लगाना पड़ेगा। एक बात और याद रखना, ये परसेंटेज के क्वेश्चन सबके लिए हैं, ऐसा इसमें ठप्पा नहीं लगा डीएलएड वालों के लिए, ये एसएससी वालों के लिए भी बेसिक क्वेश्चन बहुत मस्त है। हाँ, RRB group D, UP TET CTET देते हो, सबके लिए है ये बेसिक, जिनको परसेंटेज सीखना है, लेकिन डीएलएड का ये फर्स्ट सेमेस्टर का सिलेबस में है। ठीक है, चलो तो आप लिखोगे, मैं लिखूंगा नहीं कहानी, आप लिखो, मैं बोल रहा हूँ, आप समझदार हो, इतना बड़ा बच्चा नहीं हो। कुणाल अपनी आय का चौदह परसेंट धन बचत खाते में जमा करता है, यदि उसकी मासिक आय नौ सौ रुपये, तो वो कितने रुपये जमा करता है? देखिए कुणाल की मासिक आय बराबर, कुणाल की मासिक आय बराबर नौ सौ रुपये, हाल लिखवा रहा हूँ, लिखो। कुणाल की मासिक आय बराबर नौ सौ रुपये। अगली लाइन में लिखो परसेंटेज बचत बराबर, परसेंटेज बचत बराबर चौदह परसेंट, फोर्टीन परसेंट।
कुणाल द्वारा अपने खाते में प्रति महीने जमा की गई राशि बराबर, कुणाल द्वारा प्रति महीने अपने खाते में जमा की गई राशि बराबर नौ सौ रुपया का चौदह परसेंट, यही कहा है ना। नौ सौ परसेंटेज निकालना मैंने बहुत प्यार से सिखाया था बचपन में जब आप छोटे से थे, सिखाया था ना। परसेंटेज का चिन्ह हटाएंगे तो सौ से भाग हो जाएगा, ये दो शून्य से दो शून्य कट गया, चौदह नवैया एक सौ छब्बीस, यानी वो एक सौ छब्बीस रुपये हर महीना जमा कर लेता है। कितना जमा कर लेता है? छब्बीस रुपये। ठीक है, क्लियर। अगर ये नौ सौ है तब हो गया क्लियर। अच्छा एक बात बताना आप, बात बताओ तुम, नहीं बोलूँगा मैं, चलो क्वेश्चन। अगर ये जो टोटल राशि है वो नौ सौ की जगह नौ हज़ार रुपया हो जाए, वो कितने रुपए बचत करेगा, इसको करके बताना। ठीक है, आप लोग करके बताना। मैं आंसर बता देता हूँ, बारह सौ साठ रुपये आया। बारह सौ साठ आया तो सही। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो कमेंट करें, ऐप में देख रहे हैं तो आप वहाँ पे डाउट सेशन आता है ना ऑप्शन, वहाँ पे कमेंट करें। अगला क्वेश्चन देखिए, दूसरा वाला हो गया, तीसरा वाला देखिए। कह रहा कि एक व्यक्ति अपनी आय का तिरपन परसेंट खर्च कर देता है। मतलब एक ऐसा व्यक्ति है जो अपनी इनकम का, अपनी कमाई का तिरेपन परसेंटेज खर्च कर देता है खूब, फिर भी उसके पास एक सौ अट्ठासी रुपये बच जाता है। मतलब आज के ज़माने में दो सौ रुपया लीटर कड़ुआ तेल है, ऐसे में एक सौ अट्ठासी रुपये बचना तो बड़ा मुश्किल। ये अपडेट है सितंबर अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस की। फिलहाल चलते क्वेश्चन पे। कह रहा है कि एक व्यक्ति अपनी आय का तिरपन परसेंट खर्च कर देता है, फिर भी उसके पास एक सौ अट्ठासी रुपये बचते हैं, तो उसकी मासिक आय कितना है? अब कितना कमाता है ये नहीं पता है। अगर हम उसकी मासिक आय एक्स मान लें तो फिर आप ध्यान देना, एक्स मानने के बाद फिर कहानी लंबी हो जाएगी। हम एक काम करते हैं, लिखिए तिरपन परसेंट खर्च पर बचत बराबर, बचत ही निकाल लेते हैं सीधा, तिरपन परसेंट खर्च पर बचत बराबर, लिख लोगे ना आप लोग, खर्च पर बचत बराबर, भाई तिरपन परसेंट खर्च पर बचत उसके पास कितना हो रही है? टोटल सौ मान लो अगर रुपया है तो तिरपन परसेंट खर्च पे आ, सीधी सी बात है उसके पास कितना बचेगा?
तिरपन परसेंट अगर खर्च होगा इसका मतलब फोर्टी सेवन परसेंट बच, कितना बच रहा है? सैंतालीस परसेंट बच रहा है ना। और बचत का मान भी दिया है, कितना दिया है? बचत का मान दिया है, आप लिखो बचत का मान या बचत बराबर, बचत का मान बराबर एक सौ अट्ठासी गया। ऐसे करो, उल्टा तरीके से हम लोग चल रहे हैं, आ जाएगा आंसर। तिरपन परसेंट खर्च पर बचत कितना है? सैंतालीस परसेंट है और बचत का मान एक सौ अट्ठासी रुपये है। अब लिखो, इसलिए कुल धन बराबर या कुल राशि बराबर या कुल धन बराबर कितना हो जाएगा आपको पता है? आप एक काम करोगे, जो बचत है उसको हंड्रेड से मल्टीपल करके आपकी टोटल परसेंटेज राशि बच रही है उससे भाग दे देना है। मैं इसको हटा देता हूँ, ध्यान देना, ठीक है, कर लोगे ना इसको, कोई दिक्कत नहीं है, कर लो, काट लो भाई फटाफट, चलो कट जाएगा, चार बार काटो, सैंतालीस एकम सैंतालीस, सैंतालीस चौका एक सौ अट्ठासी बराबर चार सौ रुपये, यानी वो चार सौ रुपये कमाता है। कितना? चार सौ रुपये। कुछ लोगों के मन में होगा क्या ये सही है कि गलत है? भाई पूरा सही है, हंड्रेड परसेंट। कैसे? देखो मैं सिद्ध कर देता हूँ। कह रहा है कि एक व्यक्ति अपनी जो है कमाई का तिरपन परसेंट खर्च कर देता है, फिर भी उसके पास एक सौ अट्ठासी बचता है, यानी वो जो खर्चा कर रहा है कितना कर रहा है? तिरपन परसेंट। टोटल राशि चार सौ है, अगर चार सौ का तिरपन परसेंट एक सौ अट्ठासी आ गया मतलब सही है भाई, कुल राशि का वो तिरपन परसेंट तो खर्चा कर रहा है ना। आ, एक मिनट में देखता हूँ ये वीडियो रिकॉर्ड हो भी रहा है नहीं, सही हो रहा है, ठीक है। तो चार सौ का तिरपन परसेंट निकाल लो बच्चा। देखो भैया यहाँ पे चार सौ का जब हम तिरपन परसेंट निकालेंगे, ऐसे निकालते हैं, तिरपन और अपान हंड्रेड, ये दो जीरो कट गया, कर लो गुणा। नहीं नहीं, ये खर्चा वाला है जो निकलेगा, याद रखना। तो चार तीन बारह हासिल एक, चार पंचे बीस, चार तिया बारह हासिल एक, चार पंचे, यानी वो कितना खर्चा कर रहा है? दो सौ बारह रुपये खर्चा कर रहा है, दो सौ बारह खर्चा कर रहा है। ये खर्च वाला याद रखना, बचत वाला नहीं है। अब चार सौ में से दो सौ बारह घटा लो, एक सौ अट्ठासी आएगा, देख लेना। चलो घटा के दिखा देते, ये दो सौ बारह घटा लो, आठ आठ आ रहा है ना, इसका मतलब सही है। तिरपन परसेंट खर्च था, यानी दो सौ बारह रुपये खर्च कर दे रहा था, एक सौ अट्ठासी रुपये बचा रहा था, ठीक था फिलहाल। चलिए लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर आप हमारे साथ में समझे तभी समझ। अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ, बताया जाएगा। और ये कमेंट सारे आप यूट्यूब पे करेंगे जितने कमेंट कर, ठीक है, क्लियर। कोई और भी अगर किसी के मन में रह गई बातें तो बता दीजिए। हाँ चलें आगे बढ़ें, ओके नेक्स्ट।
अगला क्वेश्चन आपके सामने इस आपको दिख कह रहा है कि 120 को आ, कितना परसेंट कम किया जाए। भाई सही क्वेश्चन दिखाओ कि 90 रह जाए। 120 को कितना परसेंट कम कर दिया जाए कि 90 रह जाए। ठीक है, आसान है, कोई दिक्कत नहीं। 120 को कितना परसेंट कम किया जाए, हमें नहीं पता कितना परसेंट कम किया जाए, लेकिन 90 रह जाना चाहिए ऐसा बोल रहा है। चलिए कर लेते हैं। अब लिखिए, माना 120 को आ, माना 120 को यक्स परसेंट कम किया जाए। लिख लीजिए आप लोग, माना 120 को यक्स परसेंट कम किया जाए तो कितना रह जाए, कह रहा 90 रह जाए। ठीक है, अब प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार 120 को यक्स परसेंट कम किया जाए का मतलब ये है कि 120 से 120 का यक्स परसेंट घटा दिया जाए, यानी 120 का यक्स परसेंट और बराबर 90 बच जाए। तो बन रहा है ना, कह रहा है कि 120 को कितना परसेंट कम किया जाए, हमने मान लिया कि यक्स परसेंट कम किया जाए, यानी हमने क्या किया फिर 120 का यक्स परसेंट उसमें से 120 से घटा दिया, तभी तो 90 बचेगा। क्या क्लियर? अब इसी को हल कर लेंगे। 120 माइनस 120 का यक्स परसेंट का मतलब ये परसेंट का चिन्ह हटता है तो हमेशा 100 से भाग होता है। एक जीरो से एक जीरो कट गया, आ, दो पंचे दस, दो छंग बारह, फाइनल में 120 माइनस यक्स अपान नब्बे बचेगा। यहाँ से हमें हल करना है। अब हम क्या करेंगे, कोई यहाँ से रफा कर देंगे। हाँ, एक काम कर सकते हैं यहाँ पर हम आ, ये माइनस का सिक्स एक्स इधर भेज सकते हैं तो प्लस में हो जाएगा 120 माइनस नब्बे बराबर सिक्स एक्स अपान फाइव। ध्यान देना इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना, क्लियर? हाँ, अब क्या करेंगे, अब थोड़ा सा यहाँ पे समझने वाली बात है, इसमें से जब हम घटाएंगे आ, तो तीस आएगा बराबर छः एक्स बटे पाँच। क्रॉस मल्टीपल कर लीजिए, तिरछा गुणा कर लीजिए। जब आप तिरछा गुणा करोगे तो भैया छः एक्स बराबर पाँच का गुणा तीस में करोगे, पाँच तीन पंद्रह, एक सौ पचास आएगा। यक्स बराबर पचास बटा छः, कटेगा कि नहीं कटेगा? काट लो, छः दूना बारह, छः पंचे यानी पच्चीस परसेंट। कितना? पच्चीस परसेंट। मतलब सभी को समझ में आया? एक सौ बीस को पच्चीस परसेंट कम कर दिया जाए तो नब्बे बच जाए। लिख लीजिए, अगर किसी को कंफ्यूजन है तो मैं सिद्ध करवा देता हूँ।
120 का आप 25 परसेंट निकाल लो, 120 का जो 25 परसेंट है वो 30 आएगा, तीस, थर्टी। और जब 30 को आप 120 घटा लोगे तो भाई सीधी सी बात है 90 बच जाएगा। हो गया ना ये क्वेश्चन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना, बहुत ही प्यार से समझना। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला आपका ये चार हो गया, पांचवा क्वेश्चन चाहिए आपको ना, पांचवा, ठीक है। स्क्रीन पे देखिए, फाइव नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, एक एक को करेंगे, परसेंटेज में बदलना है, प्रतिशत में बदलना आप सभी जानते हो, मैंने पढ़ाया है और उम्मीद है कि आप लोग कर लोगे। पिछली ही क्लासों में मैंने ये सब अच्छे से पढ़ाया है। छात्रों एक बात आपको और बता दें, जितनी भी क्लासें एप्लीकेशन में पड़ी हैं, हमारी कोशिश है अब जल्दी से जल्दी अच्छी क्वालिटी में अपडेट कर देंगे। पहले के वीडियो जो हैं बहुत ही गंदे हैं, शर्म लगती है देख के, लेकिन क्या बोलें, सिचुएशन ऐसी थी पहले, वैसे बनाना मजबूरी थी। क्लास पहले वीडियो ही बनता था, क्लास नहीं चलती, अब क्लास चलती तो नहीं बनता। चीज़ें बदलती हैं, बदलना पड़ता है। कहते हैं ना, कोई भी बड़ी समस्या एक दिन में नहीं दूर होती है, लेकिन लगातार लगे रहोगे, कोशिश करते रहोगे तो एक दिन जरूर दूर। और वो समस्या आप देख सकते हो हमारे पुराने वीडियो और नए वीडियो में अंतर देख सकते हो, है ना। इंसान वही है, ये बंदा वही है, ये चीज़ें बदल गई है ना, बदलने से बदली, अपने से नहीं। देखिए आ, क्या करना है, परसेंटेज में बदलना है। आ, जीरो और क्या लिखा है, वन टू ट्वेल्व ना, एक्चुअली ये सही सही का था जीरो पॉइंट वन टू, इसको परसेंटेज में बदलना था। ध्यान देना, क्वेश्चन जो है उसमें दशमलव नहीं लगा है। प्रतिशत में बदलने के लिए मैंने आपको बताया था साथियों कि अगर आपको परसेंटेज में बदलना है तो आपको हंड्रेड से गुणा करना है, और अगर आपको परसेंटेज का मान निकालना है तो आपको हंड्रेड से भाग करना है। तो, तो परसेंटेज में बदलना है तो हम सौ से इसमें करेंगे गुणा, ठीक है, कर लो, हंड्रेड से मल्टीपल करेंगे, फाइनल में आपका आएगा ये बारह डबल जीरो, दो अंक पर दशमलव, इसलिए यहाँ पर दशमलव लग जाएगा। अब परसेंटेज में बदलने को बोल रहा था, ये बारह परसेंट इसका आंसर आएगा। कितना आएगा, ट्वेल्व परसेंट। क्लियर, नोट करते चलिए फटाफट। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या क्या कहता है, zero point zero four percent, zero point zero four percent, ठीक है, ये भी आसान है। परसेंटेज में बदलने के लिए हमेशा सौ से गुणा करते हैं, बस याद रखना। ये हो जाएगा आपका चार सौ, और ये आपका जो जीरो था ऐसे लिख लो या ना लिख लो, कोई फर्क नहीं। ये दो अंक पर दशमलव है, इधर से आप दो अंक गिने दाहिनी साइड से, तो दो अंक यहीं पे आएगा, फाइनल में आपका आएगा चार परसेंट। चाहे तो जीरो फोर परसेंट लिखो, मतलब इसका एक है और इसका दोनों का एक है मतलब है।
इस तरह से आप जो नीचे दो और भी क्वेश्चन दिए गए हैं, एक जीरो पॉइंट वन फाइव वाला खुद से कर लोगे, परसेंटेज में बदलना है खुद से कर लेना, ठीक है, कर लेंगे ना, मेरी पूरी उम्मीद है कि आप कर लेंगे और हमारी उम्मीदों पे आप खरा उतरेंगे। चलिए ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो फिर आगे की कहानी मैं आपको दिखाता हूँ। मुझे ये वीडियो चेक करना होता है बार बार क्लास की चल रहा है कि नहीं चल रहा है, अ, क्योंकि कभी कभी सिस्टम है इलेक्ट्रॉनिक गड़बड़ा जाता है तो हमारी मेहनत सारी चौपट हो जाती है। इसको भी आपको परसेंटेज में बदलना है, इसको भी परसेंटेज में बदलना है, इसको भी परसेंटेज में बदलना है, सभी को परसेंटेज में आपको कन्वर्ट कर देना, क्या कर लेना इतना। तो छात्रों आज की ये क्लास यहीं पे एंड करते हैं। प्यारे साथियों, डीएलएड के फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट को मैं पूरा बिलीव दिलाता हूँ, हंड्रेड परसेंट विश्वास दिलाता हूँ कि आपको पूरे पूरे पूर्णांक मिलेंगे अगर आपने सारी क्लासें देख लिया। हमारी कोशिश है हम जल्दी जल्दी क्लासों को अपडेट कर दे रहे हैं, जो भी क्लासें पहले की हैं कुछ गड़बड़ हैं, गड़बड़ क्या है, थोड़ी बातचीत वाली क्लासें हैं, लंबी क्लासें हैं, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, क्वालिटी थोड़ा ख़राब है वीडियो। तो बहुत बहुत थैंक यू आप सभी को, बहुत जल्दी हम अपडेट करेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करके आप पूरा कोर्स एक साथ ले सकते हैं एप्लीकेशन के अंदर और जल्दी से जल्दी सीख सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब पे तो ऐसे डेमो वीडियो आते रहते हैं, लेकिन पूरा फुल कोर्स के लिए आपको PVR Study ऐप में लेना पड़ता है कोर्स।